हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. दोस्तों, बोलते हैं कि जो सटकेल लोग होते हैं वो बहुत ज़्यादा क्रिएटिव होते हैं। क्या वो जेन्युइनली सटकेल होते हैं या फिर वो दुनिया से अहेड होते हैं? क्या उनका ब्रेन कुछ ज़्यादा काम कर रहा है? ऐसे ही कुछ एक मूवी है जो कि benedict cumberbatch की है, जो कि हमारे डॉक्टर स्ट्रेंज भैया हैं। यहाँ पर वो काफ़ी ज़्यादा सटकेल, एसेंट्रिक जैसे मैंने बोला, और पगलेट टाइप के आदमी है जो दोनों हाथों से ड्राइंग बना लेते हैं। मैं जिस मूवी का बात कर रहा हूँ उसका नाम है the electrical life of Louis Wain. और लुइस वेन एक आर्टिस्ट थे जो अर्ली ट्वेंटियथ सेंचुरी के अंदर थे, विक्टोरियन एरा चल रहा था। उस ज़माने में जो इलस्ट्रेटर होते थे वो बहुत ज़्यादा सिर्फ न्यूज़पेपर्स में काम किया करते थे, मैगजीन्स वाले में काम किया करते थे, और ये भी वहीं पर ही करता होता है। इसके बाद बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं फादर के जाने के बाद, और इसके तीन सिस्टर्स का इसको ख्याल रखना होता है। But at the same time is very creative, और क्रिएटिव आर्ट ही बनाता होता है। दो हाथ से बना लेता है, लेफ्ट से भी बनाता है, राइट से भी बनाता है, और फिर बनाते बनाते वो एक जगह पे जुड़ जाती है। तो काफ़ी अलग अलग तरीके की चीज़ें कर लेता है, कुछ पेटेंटेड चीज़ें भी बना लेता है, और फिर सोचता है कि मैं बॉक्सर हूँ, हालांकि वो इतनी अच्छी बॉक्सिंग कर नहीं पाता, और इसको अपनी बहनों का ख्याल भी रखना होता है। तो काफ़ी सारी स्टोरीज़ यहाँ पर चल रही होती हैं जो इसको डिस्क्राइब करती हैं, इसके आसपास का एटमॉस्फेयर जो नाइनटीन सेंचुरी का बहुत ब्यूटीफुली डिस्क्राइब करती हैं। I think जो कैरेक्टराइजेशन दिखाई गई है पहले आधे घंटे के अंदर वो काफ़ी बढ़िया है। जो एरा डिस्क्राइब किया गया है विक्टोरियन एरिया, वो बहुत बढ़िया तरीके से दिखाया गया है। There are proper dresses, carts, horses, architecture, जो स्पेसिफिकली जिस तरीके के मुस्टैच का स्टाइल है, बहुत पर्टिकुलर रहे हैं उस चीज़ों के लिए। तो विजुअली आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगेगी मूवी, और आप समझने की कोशिश करोगे कि जो आर्टिस्ट है ये आर्टिस्ट सटकेल है या फिर हर एक आर्टिस्ट की ज़िंदगी में वो बोलते हैं ना कुछ एक दुख आना होता है तब वो ग्रेट आर्टिस्ट बनता है। ये सब सवाल आपके दिमाग में चलेंगे। तो बिल्कुल ही क्रिएटिव टाइप की मूवी है। थोड़ा सा आप इसको पैरेलल सिनेमा के जॉनर में डाल सकते हो। उस, उसकी लाइफ जो होती है वो थोड़ी सी पटरी पे आ रही होती है, क्योंकि उसको ऐसा लगता है कि उसके पास काफ़ी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, क्रिएटिव बेंट ऑफ माइंड है, और अभी अभी जो उसकी सिस्टर्स होती हैं उसकी गवर्नेस एक आती है, उससे उसकी थोड़ी लव स्टोरी भी शुरू हो जाती है, और दोनों मिलके एक क्यूट सी कैट जो है स्ट्रीट से अडॉप्ट भी कर लेते हैं, जो कि बड़ा अनयूजुअल होता है विक्टोरियन एरा के टाइम पे, कोई भी कैट्स रखता नहीं होता। उसका नाम ये पीटर रख देते हैं। अब पीटर भाई साहब के साथ क्या होता है और इसके जीवन कैसे टर्न हो जाता है अपसाइड डाउन, यही सब देखने वाली बात होती है। इस पूरी मूवी के अंदर ये डिपिक्ट किया गया है कि वो कैसे उसको टेरिफाइंग हेलुसिनेशंस आती थी, या फिर उसके अंदर कोई गॉड गिफ्ट था जिससे वो इस तरीके की स्केचेस बना पाया कैट्स की, जो सुपर पॉपुलर हो गई और लोग उसको मॉडर्न और अल्ट्रा मॉडर्न मानने लग गए, या फिर वो कोई साइकोसिस था। इस तरीके की ये मूवी है। तो जैसे मैंने बताया बड़ी आर्टी टाइप मूवी है, सबको ये समझ में आने वाली है नहीं, काफ़ी आपको ध्यान से देखना पड़ता है, और एक्सट्रीम पागलपन है इसके अंदर, और अनयूजुअल सा बिहेवियर होता है। अब जो इसका टाइटल भी है ना, the electrical life of Louis Wain, Louis Wain का यहाँ पर मानना ये होता है कि इलेक्ट्रिसिटी जो कि नाइनटीन सेंचुरी में अभी अभी बनी रही थी और जो England Victorian side of the world था वो काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहा था ताकि हर एक के घर में बिजली आ पाए। तो एक ओवर ऑब्सेशन था इलेक्ट्रिसिटी को लेके। बट यहाँ पर लुइस ये बिलीव करता था कि इलेक्ट्रिसिटी आपकी मेमोरीज को सस्टेन करने के लिए काम आती है और वो एक सोर्स है जिससे आप कभी भी कोई चीज़ भूलते नहीं हो। तो इस तरीके की उसकी सोच होती है और वो क्यों ये अप्लाई करता है वो आपको मूवी के अंदर डिस्कवर करना होता है। बट एक्टिंग वाइज ये बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। बेनेडिक्ट ने बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दी है और वो एज अ ब्रिटिश आर्टिस्ट बहुत अच्छे लगे हैं। एक्सेंट तो उनका वैसे भी नेचुरली भी वही है। At the same time the way he has looked sometimes very very disturbed, muddy sometimes, आप देखोगे कुछ जो उसके सीन्स हैं और एक सटकेल तरीके का आदमी का रोल उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से किया है। और मैं क्या बोलूँ इस मूवी के लिए, अगर आप देखोगे आपको पता चलेगा कि एक जिसे कहते हैं ना बंधे हुए दिमाग का आदमी जो लोगों से कम इंटरेक्शन कर रहा है और अपने ही दिमाग में एक इमेजिनेशन लेके चला जाता है और वो क्या क्या इमेजिन कर लेता है और उस सौरों से, उस हैलुसिनेशन से, उस इमेजिनेशन से बाहर आने के लिए वो क्या रास्ते ढूंढता है, विच इज़ आर्ट. ऐसा ही कुछ होता है। और अगर आपको इनकी रियल कहानी सुननी है, जो लुइस वेन की कहानी है, वो आप विकीपीडिया पे जाके पढ़ लोगे उसके साथ क्या हुआ था। उसके जो एंड के दिन थे वो कुछ हॉस्पिटल के अंदर ही बीते थे, हॉस्पिटल मेंटल हॉस्पिटल में बीते थे। सही थे गलत थे वो सब आपको मूवी में भी थोड़ा इंडिकेशन मिल जाएगा। तो only from an art perspective and the way casting has been done and the way the production design is, I will give this a B plus score. बहुत स्लो है, बहुत ज़्यादा आर्टी है, तो सबके लिए नहीं है, इसलिए मैं इसको ए नहीं दे रहा हूँ। तो आप देखो एक बार ट्राई दो इसको, इंग्लिश में ही अवेलेबल है, अमेजॉन प्राइम पे है। और हम मिलते हैं एक और review, एक और अपडेट के साथ। Don't forget to subscribe the channel.